हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, चैप्टर 8 है और इस चैप्टर का नाम है प्रियतम। प्रियतम मतलब होता है सबसे प्रिय। यहाँ पे एक यह पोयम दिया हुआ है और इस पोयम को लिखा है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने। ये कविता है लेकिन बहुत ही साधारण लैंग्वेज इसमें यूज़ किया गया है, जो कि आसानी से ये आपको समझ में आ जाएगा, पढ़ने से ही समझ में आ जाएगा। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी इसमें दिया हुआ है। हम लोग इस चैप्टर को पढ़ते हैं, बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है। सबसे पहले यहाँ कविता के बारे में कुछ लिखा हुआ है। इस कविता में विष्णु और नारद से संबंधित एक पौराणिक प्रसंग लिया गया है। इसमें कर्तव्य पालन करने वाले व्यक्ति को ही प्रभु का सबसे प्रिय माना गया है। ये बिल्कुल सही बात है। आप चाहे भगवान का जितना भी पूजा करें, पूजा पाठ करें, आप तीर्थ घूमें, कुछ भी इस तरह का कई सारी चीज़ें हैं जो भगवान को दिखाने के लिए किया जाता है, लेकिन वो सबसे भगवान खुश नहीं होते हैं। भगवान खुश होते हैं उनके प्रति सच्ची श्रद्धा और मानव प्रेम। एक चैप्टर में मैंने पढ़ा था, जैसा कि ये कबीरदास का लाइन है कि हरि के जगह आप अगर हरिजन से प्रेम करते हैं तो हरि आपको मिलते हैं, भगवान खुश होते हैं, भगवान आपको मिलेंगे। तो उसी तरह का यहाँ पे बतलाया गया है कि आप सच्ची श्रद्धा भगवान के प्रति रखते हैं और अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं तो फिर भगवान आपसे खुश होते हैं और आप भगवान के प्रिय बन पाते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है, एक दिन विष्णु जी के पास गए नारद जी, पूछा मृत्यु लोक में कौन है पुण्य श्लोक भक्त तुम्हारा प्रधान। एक दिन नारद जी विष्णु जी के यहाँ जाते हैं, विष्णु लोक में जाते हैं और उनसे पूछते हैं कि प्रभु बतलाइए कि मृत्यु लोक में, मृत्यु लोक मतलब पृथ्वी में, पृथ्वी में कौन सबसे आपके प्रिय भक्त हैं, सबसे प्रिय भक्त आपके कौन हैं। तो विष्णु जी क्या कह रहे हैं, विष्णु जी ने कहा एक सज्जन किसान है प्राणों से प्रियतम। विष्णु जी इसका जवाब देते हैं कि एक नेक किसान है जो मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है, उसकी परीक्षा लूँगा। जब इस तरह की बात जब सुनते हैं नारद जी तो उनको थोड़ा सा ठेस लगता है, क्योंकि वह हमेशा ही नारायण नारायण जपते रहते हैं और जब ये पता चलता है कि नारद जी उनके प्रियतम भक्तों में से नहीं हैं, तो फिर वे क्या बोलते हैं कि उनकी परीक्षा लूँगा, कि मैं उसका जांच करूँगा कि वाकई में वो आपके सबसे प्रिय हैं। हंसे विष्णु सुनकर यह कहा कि ले सकते हो। विष्णु जी हंसते हैं और बोलते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है, आप परीक्षा लेना चाहते हैं परीक्षा ले लीजिए। नारद जी चल दिए, पहुंचे भक्त के यहाँ। जब नारद जी वहाँ से निकले और उस भक्त को जिसके बारे में बतलाया गया था उनके पास पहुँचे। देखा हल जोत कर आया वह दोपहर को, दरवाजे पहुंचकर राम जी का नाम लिया।
देखिए यहाँ पे अपनी दिनचर्या के हिसाब से वो किसान हल चलाकर आया और दोपहर को भगवान का श्री राम का नाम लिया। तो श्री राम, कृष्ण और विष्णु तीनों एक ही हैं, तो राम का नाम लिया मतलब विष्णु का नाम लिया। स्नान भोजन करके फिर चला गया काम पर। फिर जो उसकी दिनचर्या है उसके अनुसार वो फिर से स्नान भोजन, स्नान किया, भोजन किया और फिर काम पे चला गया। शाम को आया दरवाजे, फिर नाम लिया प्रातः काल चलते समय। फिर शाम को वह जब वापस घर आ गया तो फिर शाम में फिर भगवान का नाम लिया और फिर प्रातः काल चलते समय एक बार फिर उसने मधुर नाम स्मरण किया। और फिर रात में सोने के बाद जब सुबह उठा तो सुबह फिर भगवान का एक बार नाम लिया, उनको स्मरण किया। बस केवल तीन बार। इस तरह से नारद जी के मन में आया कि ये क्या, कि सिर्फ तीन बार ही वे भगवान का नाम लिए, मैं तो हमेशा ही उन्हीं का जाप करता रहता हूँ। नारद जी ऐसा देखकर चकरा गए, नारद चकरा गए, किंतु भगवान को किसान ही यह याद आया, गए विष्णु लोक। ऐसा देखकर नारद जी सोच रहे हैं कि इस किसान में क्या ऐसा खास है जो भगवान ने इन्हीं को अपना प्रियतम भक्त बोले कि इन्हीं का याद आया उनको, मैं भी तो था। गए विष्णु लोक, जहाँ विष्णु रहते हैं वहाँ पे चले गए। बोले भगवान से, देखा किसान को दिन भर में तीन बार नाम उसने लिया है। कि है प्रभु कि मैंने किसान को देखा, वो पूरे दिन भर में सिर्फ तीन बार आपका नाम लिया। बोले विष्णु, नारद जी आवश्यक दूसरा एक काम आया है, तुम्हें छोड़कर कोई और नहीं कर सकता। साधारण विषय यह, बाद में विवाद होगा, तब तक यह आवश्यक कार्य पूर्ण कीजिए। तेल पूर्ण पात्र यह लेकर प्रदक्षिणा कर आइए भूमंडल की, ध्यान रहे सविशेष, एक बूंद भी इससे तेल न गिरने पाए। यहाँ विष्णु जी को जब वे इस तरह का बोले तो विष्णु जी क्या बोल रहे हैं कि नारद जी ये छोटा मामला है, छोटी बात है, इस पे हम लोग बाद में वाद विवाद कर लेंगे, इसके बारे में चर्चा बाद में हम लोग कर लेंगे, लेकिन अभी एक जरूरी काम आ गया है जो सिर्फ आप ही कर सकते हैं, आपके अलावा और कोई नहीं कर सकता। यह तो साधारण विषय है, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, तब तक आप यह कार्य पूर्ण कर लीजिए। ये तेल से भरा एक पात्र है, एक कटोरा है तेल से भरा हुआ, आप इसको लेकर पूरे भूमंडल की मतलब पृथ्वी लोक की परिक्रमा कराइए। बस ध्यान आपको इतना ही रखना है कि इससे एक भी बूंद तेल गिरने ना पाए। इस तरह से उनको एक कार्य दे दिए वो, और बोले कि आपका जो सवाल का जवाब है उसको मैं बाद में दूंगा, उसको बाद में इसकी चर्चा की जाएगी। अब यहाँ पे नारद जी चले तेल का पात्र लेकर लेकर नारद जी आज्ञा पर घृत लक्ष्य, एक बूंद तेल उस पात्र से गिरे नहीं। योगी राज जल्द ही विश्व पर्यटन करके लौटे बैकुंठ को। तेल एक बूंद भी उस पात्र से गिरा नहीं। उल्लास मन में भरा था यह सोचकर तेल का रहस्य एक अवगत होगा नया। नारद को देखकर विष्णु भगवान ने बैठाया स्नेह से, कहा यह उत्तर तुम्हारा यहीं आ गया। बतलाओ पात्र लेकर जाते समय कितनी बार नाम इष्ट का लिया। अब यहाँ पे जब उनको यह कार्य दे दिया गया, पात्र से भरे तेल को लेकर उनको भूमंडल की परिक्रमा करना था, तो वे लेकर चले गए भूमंडल की परिक्रमा करने के लिए। उनका पूर्ण ध्यान जो था अपने लक्ष्य पे था, मतलब एक भी बूंद उस पात्र से तेल को गिरने नहीं देना, इस बात पे उनका ध्यान लगा हुआ था। और जैसा कि वे भगवान हैं, वो भी भगवान हैं, देवता है, तो जल्दी ही भूमंडल की परिक्रमा करके वो वापस बैकुंठ लौट आए। बैकुंठ विष्णु भगवान का जो लोक है उसको बैकुंठ बोला जाता है। उस पात्र से तेल एक भी बूंद नहीं गिरा था, इसीलिए उनके मन में उल्लास भरा था, मतलब वे बहुत खुश थे। और जब वापस आए तो वे बोले कि जरूर ही इसके पीछे कोई रहस्य होगा और वो पता चलेगा। जब नारद वापस आ गए तो विष्णु जी ने उन्हें स्नेहपूर्वक बैठाया और बोले कि आपका जो उत्तर था वो तो यहीं आ गया, यहीं सिद्ध हो गया कि बतलाइए पात्र को ले जाते समय आपने इष्ट का नाम लिया, मतलब आप जिस भगवान को जपते हैं, आप जिन्हें सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, जिनकी पूजा करते हैं, क्या आपने उनका नाम लिया? एक बार भी नहीं। अब यहाँ पे नारद जी बोल रहे हैं एक बार भी नहीं। संकित हृदय से कहा नारद ने विष्णु से। अब वे सोचने लगे कि हमने तो उस समय नाम नहीं लिया, काम तुम्हारा ही था, ध्यान उसी से लगा रहा, नाम फिर क्या लेता। और अब यहाँ पे नारद जी बोल रहे हैं कि जो आप काम दिए थे तो उस काम को ही तो मैं कर रहा था, उस काम पे ही ध्यान लगा हुआ था, फिर और आपका नाम क्या लेते। विष्णु जी यहाँ पे बोल रहे हैं, विष्णु ने कहा नारद उस किसान का भी काम मेरा दिया हुआ है कि वो किसान जो काम कर रहा है वह काम भी मैंने ही उसे दिया है। उत्तरदायित्व कई लादे हैं एक साथ, सबको निभाता और काम करता हुआ नाम भी वह लेता है। इसी से है प्रियतम नारद लज्जित हुए, कहा यह सत्य है। यहाँ पे जो हमें बतलाना चाह रहा है, इस कविता का मूल जो भाव है वो यहाँ पे दिया हुआ है कि जो कार्य आपको मैंने दिया था उसको करने के दौरान एक बार भी अपने इष्ट का नाम याद नहीं आया आपको, और किसान को भी मैंने ही काम दिया है, कई सारे जिम्मेदारियां दिया है, कई उत्तरदायित्व दिया है उनको, सभी वह निभाता है। काम करते हुए वह मेरे नाम को जपता है, मेरे नाम को लेता है, तो इसीलिए वह मेरा प्रियतम भक्त है। नारद जी जब इस बात को सुने तो उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ कि एक छोटा सा कार्य करते हुए वे अपने इष्ट का नाम भूल गए। वे दिन रात काम कर रहे हैं ईश्वर का दिया हुआ, लेकिन फिर भी वे तीन बार नाम लेते हैं।
उनके सामने यह कथन सत्य हो गया कि वाकई में वो किसान जो है, वो सज्जन किसान, वो प्रभु का सबसे प्रियतम भक्त है। और यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। इस चैप्टर से हमें यह शिक्षा मिलता है कि अपने उत्तरदायित्व को निभाते हुए हमें ईश्वर का ध्यान रखना है, हमें उन्हें भूलना नहीं है। उन्हीं के द्वारा हमें सब कुछ प्राप्त है। तो इस कविता के रचयिता हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी। और इसमें क्वेश्चंस दिया हुआ है वन नंबर में, जैसा कि सभी चैप्टर में दिया हुआ रहता है, शब्दार्थ हिंदी इंग्लिश में दिया हुआ है, आप इसको एक बार पढ़कर जरूर याद करें। और क्वेश्चन नंबर टू उत्तर दीजिए, यहाँ पे इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है। शेष क्वेश्चन यहाँ पे है, क्वेश्चन नंबर थ्री करो, जिसमें कि सही गलत लगाने के लिए कहा गया है, ये सही है और इसमें ये सही है, ये दोनों ही यहाँ पे सही टिक लगा हुआ है। और क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कविता को संवाद शैली में लिखो, कहने का मतलब है कहानी के रूप में लिखने के लिए कहा गया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फाइव भाषा अध्ययन, जहाँ पे कुछ व्याकरण का क्वेश्चन दिया हुआ है, तो इसका आंसर मैं आप लोगों को आगे दे दूंगा। इसमें और एक अंतिम क्वेश्चन यहाँ पे थ्री नंबर का दिया हुआ है, उपसर्ग पृथक करके लिखो। तो आइए मैं आप लोगों का इसका आंसर बना के दिखा देता हूँ। यह है चैप्टर एट का क्वेश्चन आंसर। एक दिन नारद जी ने विष्णु से क्या पूछा? एक दिन नारद जी ने विष्णु जी से पूछा, हे प्रभु, पृथ्वी लोक में आपका सबसे प्रिय भक्त कौन है? विष्णु जी ने किसे अपना प्रियतम बताया? विष्णु जी ने पृथ्वी लोक के एक सज्जन किसान को अपना प्रियतम बताया। विष्णु जी का उत्तर सुनकर नारद जी ने क्या निर्णय लिया? विष्णु जी का उत्तर सुनकर नारद जी ने किसान का परीक्षा लेने का निर्णय लिया। नारद जी क्या देखकर चकरा गए? किसान को दिन भर में सिर्फ तीन बार प्रभु का नाम लेते हुए देखकर नारद जी चकरा गए। विष्णु जी ने नारद को दूसरा कौन सा काम सौंपा? विष्णु जी नारद जी से बोले कि एक दूसरा आवश्यक काम आया है जिसे सिर्फ आप ही कर सकते हैं। तेल से पूर्ण भरे पात्र को लेकर पृथ्वी लोक की परिक्रमा कर आइए, बस इतना ध्यान रहे कि एक बूंद भी तेल पात्र से न गिरे। तेल पात्र लेकर प्रदक्षिणा कर लौटे नारद के मन में उल्लास क्यों भरा था? परिक्रमा कर लौटे नारद के मन में उल्लास भरा था क्योंकि तेल एक बूंद भी पात्र से नहीं गिरा था। यह उत्तर तुम्हारा यहीं आ गया। विष्णु ने नारद से यह क्यों कहा? विष्णु जी ने नारद के मन में उठे प्रश्न का उत्तर उन्हीं के द्वारा प्रमाणित कर दिए थे, इसीलिए उन्होंने यह कहा, यह उत्तर तुम्हारा यहीं आ गया। क्वेश्चन नंबर थ्री जहाँ टिक लगाने के लिए कहा गया था, वैसे तो वीडियो में भी उसका आंसर बतला दिया गया है, यहाँ भी दिया हुआ है, वन नंबर का ख और टू नंबर का ग। क्वेश्चन नंबर फाइव भाषा अध्ययन, यहाँ पे ग्रामर का कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। विलोम शब्द लिखो, सज्जन का दुर्जन, प्रातः संध्या, आवश्यक अनावश्यक, साधारण विशिष्ट, निष्ठ अनिष्ट। और टू नंबर में समास विग्रह करो, यहाँ पे इस तरह से दिया हुआ है स्नान भोजन, स्नान और भोजन, तेल पात्र, तेल का पात्र, विश्व पर्यटन, विश्व का पर्यटन मतलब विश्व का भ्रमण, गृह कार्य, गृह का कार्य, घर का कार्य। अंतिम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, उपसर्ग पृथक करके लिखो। परिदक्षिणा, तो उसका प्र जो है वो अलग हो जाएगा और दक्षिणा हो जाएगा। यहाँ पे सविशेष, इसमें से स अलग हो जाएगा तो विशेष बचेगा। विवाद में से वी अलग हो जाएगा तो वाद बचेगा, और असत्य में से अ अलग हो जाएगा तो सत्य बचेगा। उपसर्ग जो होता है वो आगे वाला ये वर्ण होता है उसको अलग करने के लिए रहता है, और प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय हिंदी व्याकरण में दिया हुआ रहता है, आप उसको पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। इसी तरह का वीडियो हमारे चैनल में आते रहता है और जिस प्रकार से बच्चे कमेंट करते हैं उस तरह से यहाँ पे वीडियो डाला जाता है। तो आप हमारे चैनल में बने रहें, इसको सब्सक्राइब करके रखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और इसके नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।